नमस्कार दोस्तों, मैं हूं केविन करोड़ी। अगर आप Poco F1, Mi A2, OnePlus 6 या 6T या NOKIA 6.1 plus smartphone use करते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर आ रही है Android 11 के बारे में। क्या खबर है इसी वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो स्टार्ट करें तो फिर चलिए। दोस्तों ये पांच स्मार्टफोन आप यूज़ करते हो, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, Poco F1, Mi A2, OnePlus 6, 6T या NOKIA 6.1 plus। तो आपके लिए Android 11 के बारे में बहुत ही बढ़िया न्यूज़ आ रही है। अभी तक दोस्तों इनके बारे में कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है कि आपको इसमें Android 11 का Update मिलेगा, और 90% चांस है कि इसमें आपको Update नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें दो बार ANDROID का Update मिल चुका है और मेजोरिटी स्मार्टफोन में ANDROID का Update दो ही बार आपको देखने को मिलता है। यानी आपको Android 9 का Update मिला, Android 10 का मिला, तो Android 11 मिलने के बहुत ही कम चांसेस है। कोई ऐसा स्मार्टफोन होगा जिसमें आपको तीन बार ANDROID का Update दिया होगा किसी कंपनी ने, तो ऐसा फ्लैगशिप लेवल के स्मार्टफोन में आपको देखने को मिलता है। लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप भी अपने स्मार्टफोन में Android 11 का यूज़ कर सकते हो, Update कर सकते हो। कैसे? इसके लिए दोस्तों आपको दो तरीके हैं, एक आती है कस्टम रोम, एक आती है रीलोडेड रोम। ये दोस्तों आपने सुना ही होगा इसके बारे में, अगर नहीं सुना तो आपको पता चल जाएगा इस वीडियो में क्या होता है रोम। ये दोस्तों एक थर्ड पार्टी होती है जो ये दोस्तों कस्टम रोम या रीलोडेड रोम को जनरेट करती है, जो कि Android 11 बेस होती है। तो इसमें आप अपना Update कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों पांचों स्मार्टफोन के बारे में एक स्क्रीनशॉट निकल के सामने आया है, तभी पता चला एक लीक हुआ है यहाँ पे स्क्रीनशॉट। उस पर दोस्तों पता चलता है कि इसमें बीटा टेस्टिंग में दोस्तों चल रहे हैं, यानी डेवलपिंग मोड में Android 11 इस स्मार्ट पांचों स्मार्टफोन में अभी चल रहा है। तो यहाँ पे जाके आप अभी भी Update कर सकते हो। इस पांचों स्मार्टफोन में आपको Android 11 का बीटा मिलेगा, लेकिन आपको Android 11 का Update मिलेगा, आपको प्योर ANDROID का एक्सपीरियंस मिलेगा। जो आपके स्मार्टफोन में जो यूआई आती है, जैसे Mi UI आती है, ONEPLUS में ऑक्सीजन यूआई आती है, वो आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप Update करेंगे तो आपको Android 11 यानी आपकी जो NOKIA के स्मार्टफोन में आपको मिलता है एकदम प्योर व्यू वेनिला, वो आपको देखने को मिलेगा। जो आपके यूआई के फीचर्स है वो आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा। तो वो बात आपको जान लेनी है। आपको Android 11 ही अगर चाहिए तो आपको ये करना चाहिए, वरना आपको इसको नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपके जो यूआई के फीचर्स है वो भी चले जाएंगे। लेकिन अभी भी आपको रुकना चाहिए, अभी भी इसको आपको Update नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें दोस्तों बहुत सारे बग देखने को मिल रहे हैं। ये भी डेवलपिंग मोड में, क्योंकि Android 11 ऑफिशियली लॉन्च नहीं किया गूगल ने और यहाँ पे टेस्टिंग हो रही है। इसमें दोस्तों बहुत सारे बग आ रहे हैं, जैसे कि अगर आप स्मार्टफोन को रिबूट करके ओपन करेंगे तो उसमें बहुत सारा टाइम लगेगा, बहुत सारा मतलब थोड़ा टाइम लगेगा जो कंपेयर टू लगता है नॉर्मल उससे थोड़ा ज़्यादा, और भी कुछ आपको बग्स देखने को मिल रहे हैं इसमें। तो मेरी दोस्तों यही रहेगा, आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। आपको जब भी इनका स्टेबल वर्जन आएगा मैं उस पर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कैसे आपको Update करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो उस पर आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिलेगा, अपने स्मार्टफोन में यूज़ करने में भी मजा आएगा। लेकिन आपको नहीं अभी को अभी Android 11 का Update करना है तो इनके जो बीटा में जाके Update कर सकते हो कुछ बग्स के साथ। और इस इसे कई लोगों के माइंड में क्वेश्चन होता है कि अगर हम कस्टम रोम यूज़ करेंगे या रीलोडेड रोम यूज़ करेंगे तो हमारे स्मार्टफोन में कोई दिक्कत आएगी।
कोई दिक्कत नहीं आएगी आपके स्मार्टफोन में। आपको एक प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा, वही इनकी जो आपको थोड़ा थोड़ा टाइम लगे आपको Update करने में, वही इनकी मेन डिसएडवांटेज है। बाद में आपके स्मार्टफोन में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको Android 11 का यूज़ करना है तो आपको एक कस्टम रोम और रीलोडेड रोम को यूज़ कर सकते हो। ये आपके बारे में दोस्तों थी इनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर दोस्तों बस यही थी कुछ इन्फॉर्मेशन NOKIA NOKIA या ONEPLUS या शाओमी के स्मार्टफोन के बारे में। इनमें ऑफिशियल तो मिलने नहीं वाला, लेकिन आप इनको अनऑफिशियल तरीके से यूज़ कर सकते हो। बस दोस्तों यही थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कोई भी सुझाव कोई भी क्वेश्चन है कमेंट में डाल देना। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इनके स्टेबल वर्जन आएगा या और भी कोई न्यूज़ आएगी इनके बारे में तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा और आपको पता चल जाए कि भाई वीडियो आ चुकी है। इसके लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।